हेलो Dear स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज हमारा सेशन सात है, तो चलिए जल्दी जल्दी से सभी लोग लाइव में आ जाइए। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। और बता दें बिहार पुलिस उत्पाद सिपाही और फायरमैन सिपाही के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास भी स्टार्ट होने वाला है, उसके बारे में भी इस वीडियो में बताया जाएगा। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो आज के सेशन का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, इनमें से कौन सी एल्युमिनियम की मिश्र धातु है? ऑप्शन आपके सामने चार है। तो चलिए इसका आंसर जल्दी से लाइव चैट में आंसर करेंगे, फटाफट से आंसर करेंगे। जी बिल्कुल, एक का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, मैग्नेलियम। ठीक है, क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम की मिश्र धातु क्या है? तो मैग्नेलियम है। इन चार ऑप्शन में से डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, एल्काइन का समान सूत्र क्या है? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आंसर करेंगे इसका, सोच समझ के आंसर करना है। तो दूसरे का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, C N H two N minus two. ठीक है, ये एल्काइन का समान सूत्र होता है, होता है, ध्यान में रखना है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और आपको बता दें बिहार पुलिस उत्पाद सिपाही और फायरमैन सिपाही के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास स्टार्ट होने जा रहा है। तीन तारीख को ये क्लास स्टार्ट होगा और किस टाइम पे स्टार्ट होगा ये आपको बताना है। आपके पास दो समय दिया गया है, तो जाइए कम्युनिटी टैब में पोस्ट कर दिया गया है, वहाँ अपना आंसर दीजिए कि किस टाइम पे ये क्लास स्टार्ट होना है। तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, किस लेंस की क्षमता 0.5 डी है? ऑप्शन आपके सामने है, चलिए ऑप्शन पढ़ देते हैं। यह एक अवतल लेंस है जिसकी फोकस दूरी 5 मीटर है। यह एक उत्तल लेंस है जिसकी फोकस दूरी 5 मीटर है। यह एक उत्तल लेंस है जिसकी फोकस दूरी 2 मीटर है। और ऑप्शन डी है यह एक अवतल लेंस है जिसकी फोकस दूरी 2 मीटर है। आंसर करेंगे जल्दी से, सोच समझ के आंसर करना है। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। यह एक उत्तल लेंस है जिसकी फोकस दूरी दो मीटर है। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि यहाँ आपका लेंस की क्षमता जो है प्लस में दिया गया है, इसलिए आपका अवतल लेंस तो होगा ही नहीं, क्योंकि प्लस में क्षमता उत्तल लेंस की होती है। और कितना क्षमता है, जीरो पॉइंट फाइव डी होता है। और लेंस की क्षमता क्या होता है, पी बराबर होता है वन बाय एफ या डी बराबर वन बाय एफ कर सकते हैं। और इसको सॉल्व करेंगे तो इसका फोकस दूरी दो मीटर आएगा, इसलिए ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, किस प्रकार की कोशिका विभाजन में गुणसूत्रों के जोड़े बनते हैं? ऑप्शन देखिए और राइट आंसर करेंगे। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि आने वाले समय में ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्लास आपसे मिस ना हो। तो चार का राइट आंसर अगर आपने बी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मायोसिस यानी कि अर्धसूत्री, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, शरीर में ध्वनि यंत्र को और क्या कहा जाता है? लैरिंक्स, फेरिक्स, कंठनली या डी श्वासनली। आंसर करेंगे, सोच समझकर आंसर करना है क्योंकि आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करना है। जी बिल्कुल, पांच का राइट आंसर अगर आपने ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा लैरिंक्स। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आंसर करेंगे सोच समझ के, कोयला, पेट्रोल, डीजल या डी पवन वायु।
और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो दिल से सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर छः का डी हो जाएगा पवन वायु, ठीक है, क्योंकि ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है। कोयला, पेट्रोल, डीजल ये परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, फलों के रस के परीक्षण के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, सात का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा बेंजोइक अम्ल, ठीक है, तो सात का बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तित करती है? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान में रखना है। आंसर करेंगे जल्दी से और सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है ये। जी बिल्कुल, आठ का राइट आंसर अगर आपने ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो ऊर्ध्वापातन है जो क्या करती है, ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तित कर देती है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, एक ओम बराबर एक वोल्ट बटे बाई क्या होता है? आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नौ का अगर आपने ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। एक ओम बराबर होता है एक वोल्ट बटे एक एम्पियर, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, किस अक्रिय गैस का उपयोग कैंसर के इलाज में किया जाता है? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। आंसर करेंगे रेडॉन, जेनॉन, आर्गन या डी नियॉन। जी बिल्कुल, दस का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा रेडॉन। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, टमाटर का रंग लाल किस वर्णक की उपस्थिति के कारण होता है? आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो ग्यारह का राइट आंसर अगर आपने क्या दिया है ए को तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा लाइकोपेन। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसी की उपस्थिति के कारण टमाटर का रंग लाल होता है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, विद्युत हीटर का एलिमेंट किस धातु का बना होता है? आंसर करेंगे जल्दी से। और अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो जितने भी लोग सेशन को वॉच कर रहे हैं सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। तो बारह का राइट आंसर बी हो जाएगा नाइक्रोम। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाली तार किस पदार्थ की बनी होती है? सोच समझ कर आंसर करना है। तो तेरह का राइट आंसर अगर आपने डी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब है, टीन और शीशे का एक मिश्र धातु होता है। ऑप्शन डी प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। चौदह नंबर प्रश्न है, किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर यदि 600 न्यूटन है तब चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? सोच के आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, अगर आपने डी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा 100 न्यूटन, क्योंकि जो चंद्रमा का जो भार होता है पृथ्वी के भार से क्या होता है, एक बटे छः होता है, ठीक है। यानी कि अगर पृथ्वी पर भार किसी व्यक्ति का 600 न्यूटन है तो चंद्रमा पर 100 न्यूटन हो जाएगा, यानी कि 600 का आपको एक बटे छः करना है, ठीक है। छः से आपका एक छः सौ कट जाएगा तो 100 बचेगा, राइट आंसर 100 न्यूटन हो जाएगा। डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किस पर कार्य कर अनुवांशिकी के नियम प्रतिस्थापित किए? मटर, समुद्री अर्चिन, सरसों या डी भृंगो। तो चलिए काफी इजी प्रश्न है, इसका राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा मटर। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, खुली श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन के बीच डबल बंद होता है कहलाते हैं। आंसर करेंगे।
जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर 16 का अगर आपने ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा एल्किन, ठीक है। डबल बॉन्ड के बीच एल्किन होता है। ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? एल्किन। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट जंतुओं में ऊर्जा का भंडार माना जाता है? आंसर करेंगे जल्दी से। तो बिल्कुल 17 का राइट आंसर अगर आपने सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब है ग्लाइकोजन, ठीक है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, ओरल पोलियो वैक्सीन, जिसका फुल फॉर्म क्या है? ओपीवी का फुल फॉर्म होता है ओरल पोलियो वैक्सीन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? आंसर करेंगे जल्दी से। तो अठारह का जो भी बच्चे लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है अल्बर्ट सैबिन, ठीक है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, किसी वस्तु का संवेग दोगुना करने पर गतिज ऊर्जा कितना हो जाएगा? ध्यान दीजिएगा, अगर संवेग को दोगुना करेंगे तो उसका गतिज ऊर्जा क्या होता है? चार गुना हो जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। क्या होता है, किसी वस्तु का संवेग दोगुना करेंगे तो गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाएगा। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होना चाहिए? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये बिहार फायरमैन की दृष्टि से। आंसर करेंगे जल्दी से। तो 20 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा अनंत, ठीक है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी है? लिथियम, ओस्मियम, सोना या डी यूरेनियम। तो इसका जो सही जवाब है याद रखिएगा सबसे भारी धातु ओस्मियम है, ठीक है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, मनुष्य में अल्फा टॉक्सिन खाद्य विषाक्त द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो राइट आंसर अगर आपने 22 का डी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब है यकृत हो जाएगा। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पीयूष ग्रंथि शरीर में किस स्थान पर स्थित होता है? तो जो भी बच्चे तेईस का ऑप्शन बी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है मस्तिष्क के आधार में। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में पर एक ही होंगे? आंसर करेंगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा माइनस फोर्टी डिग्री, ठीक है। चौबीस का क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। इस तापमान पर क्या होता है? सेल्सियस और फ़ारेनहाइट बराबर होता है। अगला प्रश्न पर है, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? सोच के आंसर करना है और कमेंट में लास्ट सेशन के लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर देंगे कि आपका कितना प्रश्न सही हुआ। तो 25 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा एक्टिनोमीटर। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है? काफी इजी प्रश्न है, आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, 26 का जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होती है। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न इस पर है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु इटाई इटाई रोग पैदा करती है?
तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा कैडमियम, ठीक है। 27 का ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, मानव शरीर में निम्न हार्मोन में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट का विनियमित करता है? आंसर करेंगे जल्दी से। और अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग सेशन को दिल से लाइक करेंगे। तो 28 का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, क्या हो जाएगा? परावटु हार्मोन, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, फॉर्मिक एसिड इनमें से किसमें बहुत ज़्यादा पाया जाता है? आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, 29 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 29 का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, क्या हो जाएगा? चींटी के विष, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है, यानी कि चींटी के डंक में। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, कांसा किसका मिश्र धातु है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो याद रखिएगा कांसा जो है ये आपका Cu और Sn का मिश्रण है, यानी कि कॉपर और टीन का मिश्रण है आपका कांसा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, परावैंगनी किरण की खोज किसने की है? आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, 31 का जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्या हो जाएगा? रीटर, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्न में से किसे कोशिका का प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? लाइसोसोम को, राइबोसोम, कोशिका भित्ति या डी इनमें से कोई नहीं। जी बिल्कुल, 32 का राइट आंसर है। जो भी बच्चे लाइव चैट में क्या दे रहे हैं बी को, उनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। किसको कहा जाता है? तो राइबोसोम को, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? आंसर करेंगे जल्दी से। जी बिल्कुल, 33 का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, यकृत, ठीक है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत हो जाएगा और दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि अग्नाशय होती है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्न में से किसको भविष्य का ईंधन कहा जाता है? आंसर करेंगे जल्दी से। तो याद रखिएगा भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहा जाता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? लेंस की गोलाई बढ़ जाती है, लेंस की फोकस दूरी घट जाती है, लेंस की क्षमता बढ़ जाती है। आंसर करेंगे। जी बिल्कुल, 35 का जो भी बच्चे ए को दे रहे हैं बिल्कुल गलत जवाब है, डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी, क्योंकि निकट दृष्टि दोष में लेंस की गोलाई बढ़ जाती है ये भी सत्य है, और लेंस की फोकस दूरी घट जाती है ये भी सत्य है, और लेंस की क्षमता बढ़ जाती है ये भी सत्य है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा 35 का डी। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? आंसर करेंगे जल्दी से। तो याद रखिएगा कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था ऑप्शन डी, यानी कि क्या हो जाएगा स्लाइडन और स्वान ने। तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों ही सही है, इसलिए डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी एंड सी। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन सा अंडा देने वाला स्तनधारी है? तो इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन चला देगा सैंतीस का ए, क्या हो जाएगा एकडीना, ठीक है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, एक व्यक्ति विभिन्न रंगों में अंतर नहीं कर पाता है, व्यक्ति में निम्न भाग की समस्या है, कॉर्निया, पश्मावी पेशियां, कौन या डी रॉडस।
जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ आ जाएगा कॉन्स, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, आपतन का कोण इनके बीच होता है। ऑप्शन सही से देख लीजिए और आंसर करेंगे, ठीक है। तो आपतन कोण जो होता है ये आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब जाएगा, सतह और अभिलंब के तथा क्या है ऑप्शन सी सतह पर अभिलंब तथा आपतित किरण, ठीक है, ये आपका सतह है और ये आपका आपतित किरण, ये परावर्तित किरण और बीच में अभिलंब होता है। तो आपतन कोण आपका यहाँ पर बनता है। तो कौन से किरण है, बीच में अभिलंब हो गया और ये आपतित किरण हो गया। तो आपतित किरण और अभिलंब के बीच बने कोण को आपतन कोण कहते हैं। लेकिन आपतित सॉरी अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच बने कोण को परावर्तन कोण कहते हैं। लेकिन यहाँ आपका आपका आपतन कोण पूछा जा रहा है, इसलिए राइट आंसर अभिलंब तथा आपतित किरण हो जाएगा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, यूरेनियम का कौन सा समस्थानिक न्यूक्लियर रिएक्टर में होने वाली श्रृंखला प्रतिक्रिया को जारी रखने की क्षमता रखता है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आंसर करेंगे जल्दी से। तो इसका जो जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्या जाएगा यूरेनियम 235, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर है। तो आज के सेशन में टोटल 40 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रखा गया था। उम्मीद करेंगे आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ।